movie शुरू होती है और जुपिटर के बातों से हमें पता चलता है कि उसकी माँ एलेक्सा और उसके पिता मैक्समिलियन ये दोनों रसिया में मिले थे और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया था, जिसके बाद ये दोनों खुशी खुशी रसिया में ही रहने लगे थे। एक दिन की बात होती है, एलेक्सा प्रेग्नेंट होती है और मैक्सिमिलियन उसका ख्याल रख रहा होता है कि तभी इन दोनों के घर पर कुछ चोर घुस आते हैं और इनके घरों से सारा सामान लूट कर ले जा रहे होते हैं, जिसमें मैक्सिमिलियन का टेलीस्कोप भी होता है। यहाँ पर मैक्सिमिलियन चोर को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन एक चोर मैक्सिमिलियन को गोली मार देता है, जिसके कारण मैक्सिमिलियन की जान वहीं पर चली जाती है। पैसे के तंगी के कारण एलेक्सा अपने घर कांगो शिप से जा रही होती है कि बीच अटलांटिक ओशियन में वह एक बच्चे को जन्म देती है, जिसका नाम वह जुपिटर रखती है एज अ प्लानेट नेम, जो मैक्सिमिलियन को काफ़ी पसंद था। कुछ सालों के बाद हम जुपिटर को देखते हैं, जो अब काफ़ी बड़ी हो गई है। अपने माँ और आंटी के साथ अमीर लोगों के घरों में साफ सफाई का काम करती है, जहाँ पर उसे अक्सर बाथरूम साफ करना पड़ता है और वह अपनी लाइफ को बहुत ज़्यादा हेट करती है। एक दिन जुपिटर अपने दोस्त कैथरीन के यहाँ पर उसका घर साफ कर रही थी, तभी वहाँ पर कुछ एलियन आ जाते हैं, जिन्हें movie में कीपर्स कहा गया है। ये सारे कीपर्स कैथरीन पर कुछ रिसर्च करना शुरू करते हैं। जुपिटर चुपके से अंदर से उनका फोटो खींचती है, लेकिन तभी उसे फ़ोन आता है और तभी कीपर्स की नज़र जुपिटर पर जाती है। वे इन दोनों के मेमोरी को डिलीट करके वहां से चले जाते हैं। अब जुपिटर को कुछ भी याद नहीं है। वह फिर से अपनी पुरानी ज़िंदगी को जीने लगती है। एक दिन इंटरनेट पर सर्फिंग करते समय उसकी नज़र एक टेलीस्कोप पर पड़ती है। फ्रेंड, यह वैसा ही टेलीस्कोप होता है जैसा उसके फादर के पास होता है। यहाँ पर जुपिटर की इच्छा होती है कि वह इस टेलीस्कोप को खरीदे, लेकिन उस टेलीस्कोप की कीमत काफ़ी ज़्यादा होती है। घर से उसे पैसे मिलते नहीं, क्योंकि फाइनेंशियल स्टेटस इतना अच्छा नहीं होता। तो वह अपने कज़न के बातों में आकर एक ऑपरेशन कराने का फैसला करती है, जिसमें उसे अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम के एग्स को बेचना है। अगले दिन वह क्लिनिक चली जाती है। यहाँ वह अपने फ्रेंड कैथरीन के नाम का यूज़ करके अपना ऑपरेशन शुरू करवाती है। ऑपरेशन शुरू होते ही जुपिटर को पता चलता है कि ये सारे डॉक्टर्स मिलकर उसे मारना चाहते हैं। यहाँ पर सारे डॉक्टर्स उसे मारने के लिए इंजेक्शन दे ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर एक केन वाइज नाम का इंसान आ जाता है और वह इन सभी डॉक्टरों पर हमला करने लगता है। जब केन डॉक्टरों पर हमला करता है तो वे सभी डॉक्टर्स एलियंस में चेंज हो जाते हैं और हम व्यूवर्स को पता चलता है कि ये सारे डॉक्टर्स एलियन कीपर्स होते हैं। यहाँ पर केन और कीपर्स के बीच में ढेर सारा झगड़ा होता है, जिसके बाद केन इन सारे कीपर्स को मार देता है और फिर जुपिटर को लेकर सेफ जगह पर चला जाता है। यहाँ पर जुपिटर और केन में बहुत सारी बातें होती हैं, जिसके बाद जुपिटर को पता चलता है केन वुल्फ और ह्यूमन डीएनए का हाइब्रिड एलियन है, जो टाइटन्स नाम के एक किसी गैलेक्टिक किंग के लिए काम करता है। केन के पास उड़ने वाले जूते समेत कई हाईटेक गैजेट होते हैं। यहाँ केन आगे कहता है, जिस तरह पृथ्वी पर छोटे छोटे देश या राज्य होते हैं, उसी तरह हमारे अनंत ब्रह्मांड में कई ऐसे ग्रह हैं जिस पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, जिस पर गैलेक्टिक किंग और क्वीन शासन करते हैं। ऐसे ही कई नौ ग्रह हैं जिस पर कुछ दिन पहले क्वीन एब्रासिक शासन करती थी। जब क्वीन मर जाती हैं तो उनके सारी संपत्ति तीन बच्चों में बांटी जाती है। मतलब यहाँ पर एलियन भी बंटवारा करते हैं। बालम जो कि सबसे बड़ा बेटा होता है, दूसरी होती है कालिक नाम की बेटी, उसे नॉर्मल प्लेनेट मिलता है और सबसे छोटा होता है टाइडस। उसे जो भी मिलता है वह उसे बेचकर काफ़ी महंगा एक शिप खुद के लिए तैयार कराता है। लेकिन टाइटस और बालन में जायदाद को लेकर कुछ डिस्प्यूट होता है। दरअसल टाइटस को पृथ्वी चाहिए होती है। अब ये सारी बातें जानने के बाद जुपिटर सोचने लगती है कि ये क्या बोल रहा है, ये सब भी होता है या नहीं। अब जुपिटर अगर पृथ्वी पर रही तो कीपर्स फिर से उसे मारने की कोशिश करेंगे, लेकिन केन उसे टाइटस के पास लेकर जाने का फैसला करता है, जिसके लिए उसने पैसे लिए थे। जुपिटर भी जाने के लिए रेडी हो जाती है। तभी वहाँ पर वापस क्रीपर्स आ जाते हैं और वे इन दोनों पर हमला करते हैं। केन काफ़ी सारे कीपर्स को मार डालता है, लेकिन इस लड़ाई के बाद केन को एक बात रियलाइज़ होती है कि जुपिटर दोनों भाइयों को काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसके बाद केन जुपिटर को लेकर अपने दोस्त स्ट्रेनर के पास पहुंचता है, जो पृथ्वी पर ही रह रहा होता है। स्ट्रेनर के घर पर बहुत सारे मधुमक्खियां के छत्ते होते हैं और वहां पर उसकी छोटी बेटी भी होती है। जब जुपिटर स्ट्रेनर के घर पर पहुंचती है तब वहां पर बहुत सारी मधुमक्खियां जुपिटर के पास आ जाती हैं और जुपिटर के इशारे पर सारी मधुमक्खियां उड़ने लगती हैं, लेकिन कोई भी मधुमक्खी जुपिटर को काटती नहीं है, जिसे देखकर स्ट्रेनर कहता है, मधुमक्खियों के पास गैलेक्टिक रॉयल जीन्स की पहचानने की शक्ति होती है और जुपिटर के पास भी गैलेक्टिक रॉयल डीएनए है और इसी डीएनए के कारण अभी सारी मधुमक्खियां उसके पास उड़ रही थी।
यहाँ पर स्ट्रेनर आगे कहता है, इंसानों का बर्थ प्लेस पृथ्वी नहीं है। लगभग दो लाख साल पहले एब्रासिक के पूर्वजों को पता चला कि यहाँ पृथ्वी पर डायनासोर रहते हैं। एब्रासिक के पूर्वजों ने सारे डायनासोर को मार डाला और फिर ओरुस नाम के ग्रह से इंसानों को लाकर पृथ्वी पर बसाया, ताकि पृथ्वी पर इंसानों की जनसंख्या बढ़े और एब्रासिक के वंशज यहाँ के लोगों को मारकर एक यूथ सीरम बना सके, जिसका यूज़ करके यूनिवर्स के दूसरे एलियंस लाखों सालों तक जवान और खूबसूरत। जिसके बाद इसे पता चलता है केन और स्ट्रेनर एब्रासिक सोल्जर थे, लेकिन उनसे पास्ट में कुछ गलतियाँ हुई थी, जिसके कारण एब्रासिक ने इन दोनों को आर्मी से निकाल दिया और इनके पंखों को इनसे अलग कर दिया। तभी वहाँ पर हंटर का एक ग्रुप आता है। वो जुपिटर को किडनैप करके लेकर जाते हैं। वे लोग उसे किडनैप करके क्वीन के बेटी के अननोन प्लानेट पर लेकर जाते हैं। वहाँ पर जुपिटर को होश आता है, तब उसके सारे कपड़े चेंज हुए रहते हैं। वह एक क्वीन की तरह दिख रही होती है। तभी वहाँ पर कालीग आती है और वह उसे बताती है कि वह एकदम उसकी माँ की तरह है और तुम्हारा पूर्व जन्म हुआ है। तब जुपिटर कहती है कि वह तीस साल की है और वह उसकी माँ को नहीं जानती। तब वह उसे बताती है कि मेरे माँ के जो जीन्स थे वो एग्जैक्टली तुम्हारे जैसे ही थे। तुम्हारे और मेरे माँ के जीन्स में इतनी सिमिलैरिटी है कि हम मानते हैं कि हमारे माँ का पूर्व जन्म हुआ है। जुपिटर को पता चलता है कि उसकी माँ का मर्डर हुआ था जब इक्यानवे हज़ार साल की थी। यहाँ पर कालिक जुपिटर के साथ अपना अच्छा रिश्ता करना चाहती है, क्योंकि अगर जुपिटर अपना क्लेम वापस लेती है रानी का तो उसे वापस पृथ्वी मिलेगी और उसे मिलेगी मतलब यूथ सीरम वो बनाएगी। कालिक के साथ उसका रिलेशन अच्छा होगा तो उसमें उसको कुछ शेयर मिलेगा। जुपिटर का पीछा करते करते केन भी वहाँ आ जाता है और वह जुपिटर को यहाँ से लेकर जाता है, यह कह के कि ये क्वीन अभी तक साबित नहीं हुई है और उसे खुद को क्वीन साबित करने के लिए अपना क्लेम हासिल करना होगा। वहाँ से वे लोग ओरेस्ट नामक एक प्लानेट में जाते हैं। यहाँ पर जुपिटर अपना डीएनए टेस्ट करवाती है और फिर क्वीन एब्रासिक की सारी प्रॉपर्टी को क्लेम कर अपने नाम पर सक्सेसफुली ट्रांसफ़र करवाती है। जिसके बाद वहाँ के ऑफिस वाले जुपिटर के हाथ पर एक टैटू बनाते हैं और कुछ इस तरह से जुपिटर क्वीन एब्रासिक की सारी प्रॉपर्टी की ओनर बन जाती है।
कई ग्रहों की क्वीन बनने के बाद जुपिटर काफ़ी खुश होती है और केन के पास पहुंचकर इन सारी चीज़ों के लिए थैंक्स बोलती है कि तभी वहां पर टाइटस के कुछ आदमी आ जाते हैं जो इन दोनों को पकड़कर टाइटस के पास लेकर जाते हैं। टाइटस के पास पहुंचने के बाद उसके आदमी केन और जुपिटर को एक दूसरे से अलग कर देते हैं और केन को एक स्पेसशिप की जेल में बंद कर देते हैं, जहां पर कुछ देर बाद टाइटस आता है और केन पर गुस्साते हुए कहता है, मैंने तो तुम्हें जुपिटर को यहाँ लाने के लिए कहा था, मैं तुम्हें क्या बताऊँ, मैं जुपिटर से शादी करके पूरी प्रॉपर्टी अपने नाम करा लूँगा और फिर उसे मार दूंगा। इतना कहने के बाद टाइटस केन को अपने स्पेसशिप से कुछ स्पेस सूट के साथ बाहर फेंक देता है ताकि वह स्पेस में कुछ देर बाद ऑक्सीजन की कमी के कारण तड़प कर मर जाए। थोड़ी देर बाद वहाँ टिगिस आ जाती है और वह केन को अपने स्पेसशिप में लेकर जाती है। इधर टाइडस जुपिटर के पास पहुंचता है और वह जुपिटर से कहता है कि मुझे इंसान काफ़ी अच्छे लगते हैं, मैं कभी भी इंसानों को ख़त्म करना नहीं चाहता हूँ, पर बेलम चाहता है वह पृथ्वी के सारे इंसानों को मारकर उनसे यूथ सीरम बनाए और उसे दूसरे ग्रह के एलियन को बेचकर ढेर सारे पैसे कमाए। तुम महारानी बनने के बाद अभी भी कमज़ोर हो क्योंकि तुम्हारे पास केन को छोड़कर और कोई भी सोल्जर मौजूद नहीं है। मैं चाहता हूँ तुम मुझसे शादी कर लो, बदले में मैं तुम्हारे साम्राज्य को मजबूत करूँगा और मैं केन को उसके सारे अधिकार लौटा दूंगा। इतना कहने के बाद टाइटस केन के कोर्ट मार्शल वाले डॉक्यूमेंट को जुपिटर को सौंप देता है, जिसके बाद वह जुपिटर को लेकर एक चैम्बर में जाता है जहां छोटे छोटे पॉट में बहुत सारे यूथ सीरम रखे होते हैं। टाइडस एक पॉट को जुपिटर को दिखाते हुए कहता है कि ऐसे एक पॉट के यूथ सीरम को बनाने में पृथ्वी के सौ लोगों को मारना पड़ता है। मैं तुमसे फिर से कह रहा हूँ जुपिटर, तुम मुझसे शादी कर लो, मैं वेलम को यूथ सीरम बनाने से रोककर पृथ्वी के लोगों को मरने से बचा सकूं। सारी बात सुनने के बाद जुपिटर शुरू में राजी नहीं होती, पर टाइडस के बार बार इमोशनल ब्लैकमेल करने पर वह शादी के लिए तैयार हो जाती है। दूसरी तरफ केन अपने दोस्त स्ट्रेनर के साथ टाइडस को मारकर जुपिटर को वापस लाने का प्लान बनाता है, जिसके बाद वह स्ट्रेनर के साथ अपने स्पेसशिप से बाहर निकलकर टाइटस के स्पेसशिप के पास पहुंचता है, जहां पर स्पेस में केन और स्ट्रेनर मिलकर टाइटस के आदमियों से लड़ते हैं और टाइटस के लगभग सारे आदमियों को मारने के बाद वे उस जगह पर पहुंचते हैं जहां टाइडस जुपिटर की शादी हो रही होती है।
केन को अपनी तरफ आता देख टाइडस शादी की रस्म को पूरा करने की जल्दबाजी दिखाता है और जुपिटर को ज़बरदस्ती डिजिटल रिंग पहनाने की कोशिश करता है, पर यहाँ जुपिटर खुद को टाइटस से छुड़ा लेती है, जिसके बाद केन तुरंत टाइटस के पास आकर उसे गन पॉइंट पर लेता है और फिर टाइडस के द्वारा शादी के बाद जुपिटर को मारने वाली बात उसे बताता है। केन की बात सुनकर जुपिटर बहुत ज़्यादा निराश होती है और केन को पृथ्वी पर ले जाने को कहती है। केन अपनी महारानी को फॉलो करता हुआ जुपिटर को लेकर पृथ्वी पर उसके घर पहुंचता है, जहां जुपिटर को पता चलता है उसके घर पर बेलम के आदमी आए हुए हैं और बेलम ने जुपिटर की फैमिली को किडनैप कर रखा है। यहाँ वेलम के आदमी जुपिटर से कहते हैं कि अगर जुपिटर अपनी फैमिली को दोबारा पाना चाहती है तो उसे वेलम से जुपिटर प्लानेट पर आकर मिलना होगा। अपनी फैमिली को दोबारा पाने के लिए जुपिटर अकेली बेलम के आदमियों के साथ जुपिटर प्लानेट पर पहुंचती है। यहाँ पर जुपिटर और बेलम में बातें होती हैं, जिसके दौरान बेलम जुपिटर के फैमिली के बदले जुपिटर के सारे प्रॉपर्टी और उसके ग्रह को मांगता है। जुपिटर को कोई रास्ता नहीं दिखता, इसलिए वह वेलम को अपनी सारी प्रॉपर्टी देने को तैयार हो जाती है। इधर केन और स्ट्रीनर बेलम के आदमियों का पीछा करते हुए जुपिटर पर पहुंच जाते हैं और वहां पर बेलम के आदमियों से लड़ते हैं। आगे जुपिटर अपनी सारी गैलेक्टिक प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र करने ही वाली होती है कि तभी वहां केन पहुंच जाता है। केन को अपनी तरफ आता देख बेलम एक हाइब्रिड मॉन्स्टर को केन को मारने के लिए भेजता है, तो दूसरी तरफ जुपिटर बेलम से दूर भागते हुए अपनी फैमिली को तलाशना शुरू करती है। जुपिटर अपनी फैमिली को इधर उधर खोज रही होती है, तभी सामने से बेलम आ जाता है और वह जुपिटर पर हमला करता है। एक तरफ बेलम और जुपिटर लड़ रहे होते हैं तो दूसरी तरफ हाइब्रिड मॉन्स्टर अभी भी केन को मारने की कोशिश कर रहा होता है और वह केन पर भारी पड़ने लगता है, पर केन अपने दिमाग और हाईटेक गैजेट का यूज़ करके मॉन्स्टर को ज़मीन में गाड़ देता है। वहीं दूसरी ओर जुपिटर बेलम को बिल्डिंग से नीचे ढकेल देती है, लेकिन बिल्डिंग टूटने के कारण जुपिटर भी नीचे गिरने लगती है। जुपिटर को गिरता देख केन अपने उड़ने वाले जूते के मदद से वह जुपिटर की जान बचाता है। तभी वहां पर टिसिंग आती है और अपना जो पोर्टल रहता है अर्थ पर जाने का, वह उसे प्रिपेयर करती है ताकि वे वहां से निकल सकें, लेकिन केन और जुपिटर शिप से बाहर ही रह जाते हैं। टिसिंग पोर्टल ओपन करती है और वह पोर्टल के दूसरे साइड पृथ्वी के पास आ जाती है, लेकिन तभी उसे एहसास होता है कि केन और जुपिटर तो शिप में है ही नहीं।
वे जुपिटर पर ही फंस गए हैं और वह केन को कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि केन उसी पोर्टल से इस साइड आ गया होता है और वह दोनों भी पृथ्वी के चारों ओर स्पेस में घूम रहे हैं। आगे कुछ दिन के बाद हम देखते हैं जुपिटर अपनी फैमिली के साथ रहती है और वह अपने फैमिली की मेमोरी को डिलीट कर देती है, जिसके कारण उन्हें कुछ याद नहीं रहता। जुपिटर फिर से अपनी पुरानी ज़िंदगी जीने लगती है और वह फिर से दूसरों के घरों में साफ सफाई का काम करने लगती है और movie इधर ही ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, इस movie का एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।